खांसी जो होती है खुद में एक बहुत बड़ी बीमारी है। अगर इसका ट्रीटमेंट सही ढंग से ना किया जाए तो ये प्रॉब्लम काफ़ी बड़ी हो सकती है, काफ़ी ये बॉडी में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। खांसी होने के बहुत सारे कारण होते हैं, इनके कुछ टाइप भी होते हैं और इसका उपचार कैसे किया जाए ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे इसके जो उपचार होते हैं आप खुद से भी कर सकते हैं। अगर प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट होती है तब आप डॉक्टर से मिल सकते हैं। तो दोस्तों आज हम लोग इसी पर चर्चा करेंगे। मैं Dr Devanshu kr. ladla और आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों किसी भी चीज़ को अगर ठीक करना है तो पहले उसके बारे में जानना ज़रूरी होता है। अगर खांसी हुआ है हमें तो पहले इसके बारे में जानना पड़ेगा, तब तो इसे ठीक कर सकते हैं। क्योंकि बहुत सारी जो खांसियाँ होती हैं, इसके बहुत सारे जो ये एक्यूट प्रॉब्लम होते हैं ये खांसी के, उसको खुद घरेलू नुस्खों से ही भी ठीक किया जा सकता है। अगर घरेलू चीज़ों से अगर ये ठीक नहीं हो रहा है तब आप डॉक्टर से मिल सकते हैं और अपना ट्रीटमेंट इसका करवा सकते हैं। अगर खांसी ज़्यादा दिन तक आपको लंबे समय तक क्रिएट हो रही है, ये ज़्यादा हफ्तों तक बढ़ रही है, उस कंडीशन में आप डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें, क्योंकि अगर आप इसे इग्नोर करेंगे तो ये प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट करेगी बॉडी में। दोस्तों इसके होने के बहुत सारे कारण हैं। जो कॉमन जो खांसी का जो कॉज है उसको जानते हैं, वो मेनली वायरल इन्फेक्शन है, जिसे हम लोग फ्लू के नाम से जानते हैं। फ्लू की कंडीशन में ये खांसी डेवलप होती है। दूसरा कॉमन कोल्ड का जो प्रॉब्लम होता है उस कंडीशन में खांसी डेवलप होने लगती है। तीसरा मुख्य इसका कारण है स्मोकिंग। स्मोकिंग करने के कारण भी खांसी डेवलप होती है। नेक्स्ट जो इसका कारण है अस्थमा। अस्थमा के केस में भी खांसी डेवलप होती है। नेक्स्ट ट्यूबरकुलोसिस जो होता है, लंग्स टीबी के केस में भी खांसी बॉडी में डेवलप होती है। और ब्रोंकाइटिस के केस में भी खांसी डेवलप होने के चांसेस रहते हैं। और गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स के केस में भी खांसी डेवलप होती है। ये सब इसके प्रमुख कारण है जिसके कारण खांसी बॉडी में डेवलप होती है। तो पहले कॉज जानना है, क्योंकि किसी भी बीमारी को अगर ठीक करना है तो पहले उसका कॉज जानना ज़रूरी होता है। क्योंकि खांसी जो होती है पूरे आपके जो लैरिंग्स होते हैं, लैरिंग्स यहाँ शुरू होते हैं आपकी माउथ के जस्ट पीछे से आपका larynx, pharynx, trachea, then lungs, lungs में भी आपका ब्रोंक्यूल्स, ब्रोंकाई, इन सारे पार्ट में खांसी का अफेक्शन होता है। तो पहले कॉज जानना है, उसके बाद ये खांसी डेवलप कहाँ से हो रही है वो जगह जानना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उस अनुसार भी दवा काफ़ी चेंज होते हैं। तो इसका ध्यान रखना ज़रूरी है और इसका पता लगाना ज़्यादा। आप जानते हैं खांसी के टाइप, तो सबसे कॉमन और सबसे ज़्यादा होने वाला एक्यूट कफ। एक्यूट कफ जो होता है काफ़ी तीव्र होता है, ये अचानक आता है। इसका सबसे बड़ा कारण होता है कॉमन कोल्ड का इन्फेक्शन होना। अगर ये इन्फेक्शन अगर अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में होता है तो उसे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन कहते हैं। अगर ये प्रॉब्लम अगर लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में चला जाता है इन्फेक्शन तो उसे लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन कहते हैं। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में ये जो कॉमन कोल्ड की प्रॉब्लम होती है उसके कारण डेवलप होती है। लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में अगर प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है तो उसका कारण हो सकता है कि लंग्स में कोई प्रॉब्लम है, लंग्स में कोई डिजीज डेवलप हो रही है। अस्थमा के केस में जैसे एग्जांपल लेते हैं, अस्थमा के केस में लोअर रेस्पिरेटरी में इन्फेक्शन होने लगता है। दूसरा इसका जो कॉमन टाइप है क्रोनिक कफ। क्रोनिक कफ होता है यानी कि ज़्यादा 6, 7, 8 हफ्तों से अगर खांसी बॉडी में डेवलप हो रही है तो इसे क्रोनिक कफ में लेते हैं। इसके बहुत सारे कारण हैं। सबसे कॉमन जो कारण है लंग्स टीबी, उस केस में भी डेवलप होता है। लंग्स ट्यूमर के केस में भी ऐसे खांसी डेवलप होते हैं। तो पहले आप अगर ऐसा आपको बॉडी में डेवलप हो रहा है तो आप इसका ज़रूर ट्रीटमेंट कराएं, डॉक्टर को चेक कराएं। अगर नहीं कराएंगे तो ये प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट होगी। ये इसके टाइप थे। कुछ अब लक्षण देखते हैं तो अगर संक्रामक है यानी इन्फेक्शन के कारण अगर खांसी बॉडी में डेवलप हुई है तो उस कंडीशन में सिर में दर्द होगा, नाक से पानी आपका निकलेगा, वाटरी नोज होगा, कोराइया डेवलप होगा, बॉडी में काफ़ी पेन होगा और गले में खराश होगी। ये कंडीशन डेवलप होता है अगर इन्फेक्शन जो संक्रामक रोग से हुआ है यानी किसी भी तरह का इन्फेक्शन, फ्लू, वायरल इन्फेक्शन के कारण अगर खांसी डेवलप हुई है। क्रोनिक कंडीशन में ज़्यादातर गले में खराश रहती है, गला भारी रहता है, नाक बंद होती है। ये कंडीशन जो होता है क्रोनिक कफ में ज़्यादातर ये कंडीशन डेवलप होते हैं। अब जानते हैं कुछ होम्योपैथिक की दवा जिससे हम इसे ठीक कर सकते हैं। तो सबसे कॉमन Aconite 200। एकोनाइट जो मेडिसिन होती है, अगर खांसी अगर किसी कोल्ड के इन्फेक्शन के कारण हुई है और अचानक हुई है और काफ़ी सीवियर है, इतना सीवियर है कि पेशेंट कफ के कारण उसका इतना दम घुट रहा है कि वो सो भी नहीं सकता, एक जगह पे बैठ भी नहीं सकता, इतना ज़्यादा सीवियर होता है। अगर इतनी ज़्यादा सीवियरिटी है, बहुत ज़्यादा चेस्ट में पेन हो रहा है, बहुत सीवियरिटी है इस केस में, तो उस कंडीशन में Aconite 200 का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं Bryonia। Bryonia 200। Bryonia की जो खांसी होती है ये सूखी होती है, ड्राई कफ होता है। और ब्रायनिया का कफ जो होता है थोड़ा सा भी अगर पेशेंट मूवमेंट करता है, हल्का सा भी मूवमेंट से उसकी खांसी बढ़ जाती है और चेस्ट में खांसते समय बहुत ज़्यादा पेन होता है। उस कंडीशन में आप Bryonia 200 को सोच सकते हैं।
Next medicine Spongia, Spongia 200, ये भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि जब खांसने से चेस्ट में बहुत ज़्यादा पेन होता है और बहुत ज़्यादा दम घुटने जैसा अनुभूति होता है, पेशेंट काफ़ी बेचैन हो जाता है। इस कंडीशन में Spongia 200 का यूज़ कर सकते हैं। Next medicine Antim tart, Antim tart 200। Antim tart भी बहुत अच्छी मेडिसिन है कफ के लिए। एंटीम टार्ट में लक्षण क्या होता है, ये खासकर बच्चों और बूढ़ों में अगर कफ की प्रॉब्लम डेवलप होती है उस कंडीशन में काफ़ी अच्छा वर्क करती है। पेशेंट इसके लक्षण जो होते हैं, पेशेंट खांसता है, खांसने पे उसे लगता है कि बहुत ज़्यादा मात्रा में कफ बाहर आएगा, लेकिन थोड़ा सा भी कफ नहीं आता, या आता भी है तो एकदम थोड़ा सा मात्रा में आता है। उस कंडीशन में एंटीम टार्ट बहुत ही अच्छा वर्क करती है। उस कंडीशन में आप एंटीम टार्ट 200 का बेलाडोना भी 200 काफ़ी अच्छी मेडिसिन है खांसी के लिए।
नेक्स्ट मेडिसिन का यूज कर सकते हैं।
बेलाडोना में कंडीशन क्या डेवलप होता है, जब पेशेंट खांसता है तो खांसते खांसते उसका चेहरा लाल हो जाता है और कफ जो होता है काफ़ी कम मात्रा में बाहर निकलता है और ऐसा लगता है कि गले में कुछ फंसा हुआ है, ऐसी अनुभूति रहती है। इस कंडीशन में आप बेलाडोना 200 का यूज़ कर सकते हैं। Next medicine Hyoscyamus, Hyoscyamus 200। Hyoscyamus का कफ जो होता है खासकर ये रात के समय ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। रात में जैसे ही पेशेंट सोने जाते हैं, जैसे ही बेड पे लेटता है उसका कफ तुरंत वैसे ही शुरू हो जाता है और फिर जैसे ही उठ के टहलने लगता है, बेड छोड़ देता है तो उसका कफ आना रुक जाता है। इस कंडीशन में ये मेडिसिन बहुत ही अच्छा वर्क करती है। खासकर इसका कफ जो होता है रात के समय ही बढ़ता है। तो इन मेडिसिन का यूज़ करके आप कफ की बीमारी से निजात पा सकते हैं। और अगर आपको इससे निजात नहीं मिल रहा है, आपकी प्रॉब्लम अगर ठीक नहीं हो रही है, तो आप कमेंट करके मुझे अपनी राय रख सकते हैं, अपने प्रॉब्लम को बता सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर इसे मुझे बताएं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching.